हेलो बच्चों, कैसे हैं? अच्छे हैं? पढ़ाई स्टार्ट कर दी आप लोगों ने, पढ़ रहे हैं, है ना? तो बेटा अभी अपन ने लास्ट जो क्लासेज हुई उसमें अपन ने बेसिक फंडामेंटल्स देखे, है ना, थोड़े बहुत यूज़ करे हमने basic fundamentals. And last class में मैंने एक पार्ट और इम्पॉर्टेंट स्टार्ट कर दिया था, इंटरवल सिस्टम, है ना। उसमें हमने क्या क्या पढ़ा था? हमने open interval, close interval and curly bracket वाला, कर्ली ब्रैकेट में ओनली एलिमेंट्स लिखते हैं, वो हमने कर दिया था, है ना। होप सो आपने रिवाइज कर लिया होगा वो, एंड वो इंपॉर्टेंट पार्ट था। आज हम आगे ही उससे चलेंगे, इनइक्वालिटीज, है ना। इनइक्वालिटीज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लिए, inequalities and wavy curve method, है ना। आपने बहुत सुना होगा वेवी कर्व वेवी कर्व बोलते रहते हैं, वो क्या होता है वो सब अभी हम पढ़ते हैं। तो हम बेसिक इनइक्वालिटी से स्टार्ट करेंगे, है ना। इनइक्वालिटीज, है ना, इनइक्वालिटीज के बेसिक रूल्स जो हैं पहले हम उसको रिवाइज कर लेते हैं। पता है ये सब हमने कर रखा है, बट फिर भी हम इसको समझेंगे एक बार को, है ना। क्या है कि बोला है कि if A is greater than B, A B से बड़ा है, and B is greater than C, B C से बड़ा है। और मैं कह देती हूँ कि जो ए बी सी सब क्या है, रियल नंबर है, बिलोंग्स टू, सब रियल नंबर है। तो ए बी से बड़ा है भाई एंड बी सी से बड़ा है, तो इससे हम क्या कह सकते हैं कि जो ए है वो सी से बड़ा होगा, होगा ना, ग्रेटर देन सी। हम नंबर लाइन से देख लेते हैं इसको, है ना। हमने ये नंबर लाइन ली, हमने तीन नंबर्स प्लॉट कर लिए बेटा इसके अंदर में। इसमें बोला था ए बी से बड़ा है, मैंने ए को ले लिया यहाँ पे, बी यहाँ पे ले लिया, और बी बोला था सी से बड़ा है, है ना। यहाँ पे देखो नंबर लाइन से, तो भाई ये ए जो है नंबर लाइन में इस साइड में जो होते हैं वो ग्रेटर नंबर होते हैं, तो हमें पता है कि यहाँ से हमें ये दिख रहा है कि भाई A is greater than B है, राइट, है ना। और यहाँ से हमें ये दिख रहा है कि B is greater than C है, तो इन दोनों को मिला करके मैंने बोला भाई A is greater than C होगा, ए सी से बड़ा होगा, है ना, होगा, ऑब्वियस है ए सी से बड़ा होगा। कोई भी नंबर ले लो, चाहे माइनस में ले लो, चाहे प्लस में ले लो, चाहे कुछ में भी ले लो। जैसे मैंने सिंपल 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 बोल रही हूँ आपको, सिंपल कि मैंने एक एग्जाम्पल लिया यहाँ पे कि भाई माइनस थ्री जो है वो माइनस फाइव से बड़ा है, ठीक है, मैं तो नेगेटिव नंबर से समझा रही हूँ आपको। माइनस थ्री माइनस फाइव से बड़ा होगा ना, होगा। और मैंने कहा कि भाई जो माइनस फाइव है वो माइनस सेवन से बड़ा है, है ना। तो मैं इन दोनों से क्या बोल सकती हूँ, मैं इन दोनों से बोल सकती हूँ कि माइनस थ्री जो है वो माइनस सेवन से बड़ा होगा, होगा। सिंपल, बिल्कुल बेसिक रूल्स पे जा रहे हैं हम लोग, इसके अलावा हम कुछ भी नहीं गए हैं। Okay, clear, this is the first rule, right. आगे चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट रूल।
नेक्स्ट रूल क्या बोल रहा है? Equal numbers may be added or subtracted both sides of in inequality. अभी हम इनइक्वालिटी की बात कर रहे हैं, है ना। Equal number may be added or subtracted both side of inequality without affecting the sign of inequality, है ना। क्या कह रहा है, मैं इसको आपको बिल्कुल एक रूल से और एग्जाम्पल देकर के समझाऊंगी। देखो सपोज सपोज कि मैंने एक एग्जाम्पल लिया कि भाई कोई ए है नंबर, वो बी से बड़ा है, ए बी से बड़ा है, है ना, ठीक है, ग्रेटर है, और मैंने क्या करा, कोई एक नंबर के है वो दोनों साइड में ऐड कर दिया, ऐड कर दिया, तो मेरे इनइक्वालिटी के साइन में कोई फर्क नहीं आएगा, कोई फर्क नहीं आएगा, इनइक्वालिटी वैसे के वैसे ही रहेगा। अगर मैं के को सब्ट्रैक्ट कर देती हूँ, सपोज मैंने के को सब्ट्रैक्ट कर दिया ए और बी में से, और मेरा ग्रेटर देन था, मैंने माइनस के कर दिया, तो भी कोई फर्क नहीं आएगा, वो वैसा का वैसा ही रहेगा। इनइक्वालिटी का साइन अगर यहाँ ग्रेटर है तो ग्रेटर रहेगा, लेस है तो लेस रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होने वाले हैं। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं हम लोग, बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल से। भाई साहब कि भाई फाइव हंड्रेड है वो लेस देन है थाउजेंड से, है ना, पक्का है ना, है पाँच सौ का नोट हजार रुपया से कम है, कम है ना, पक्का है ना। अब उसमें से क्या करा मैंने, सौ रुपया ले लिया, बेटा बिल्कुल सेकंड क्लास की maths है, सौ रुपया ले लिया, तो यहाँ पे बचा चार सौ रुपया, यहाँ पे बचा नौ सौ रुपया, तो दोनों में कोई फर्क नहीं आ रहा है, साइन तो वही का वही रह रहा है, है ना। तो अगर हम हमारे पास में इनइक्वालिटी गिवन है और इक्वल नंबर, यानी दोनों साइड इक्वल नंबर होने चाहिए, उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई भी चेंज नहीं आएगा, वो वैसे का वैसा ही रहेगा, है ना। क्लियर? चलिए ये सेकंड रूल भी हो गया है हमारा। थर्ड राइट, थर्ड क्या कह रहा है? थर्ड रूल बोल रहा है both sides of inequality can be multiplied or divided by the sum positive number. Important part is positive number, है ना।
Then sign of inequality does not affect. क्या कहना चाह रहा है, एग्जाम्पल से समझो। अगर सपोज मैंने बोला कि A is greater than B, है ना, ठीक है, A B से बड़ा है एंड K कोई पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नंबर होना चाहिए, पॉजिटिव नंबर यहाँ पे है ना, या पॉजिटिव नंबर की बात हो रही है कि अगर पॉजिटिव नंबर है और मैं K से मल्टीप्लाई करती हूँ तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई भी चेंज नहीं आएगा, वो वैसा का वैसा ही रहेगा। देख लेते हैं एक एग्जाम्पल से इसको भी। भाई साहब हंड्रेड जो है वो ग्रेटर देन है नाइन्टी एट से, है ना, बड़ा होता है ना, ठीक है। मैंने क्या करा ना, इसको क्या करा, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, two is a positive number. अब बताओ भाई कोई चेंजेस आने वाला है क्या? मेरे हिसाब से तो नहीं आने वाला है, तो वही का वही साइन रहेगा, राइट। बट क्या कर रहे हैं हम, पॉजिटिव नंबर से कर रहे हैं। आप कहोगे मैम आप तो ए और बी को भी पॉजिटिव लेकर के चल रहे हो, चलो मैं ए और बी को नेगेटिव लेकर के चल लेती हूँ, ठीक है, है ना। तो उस केस में मैंने कहा कि भाई एक एग्जाम्पल बता देती हूँ मैं आपको, क्योंकि ए और बी मेरे कैसे भी नंबर हो सकते हैं, ए और बी पे कोई कंडीशन नहीं है। मैंने आपको एक एग्जाम्पल लिया कि भाई जो मेरा माइनस फाइव है वो मेरा लेस देन है माइनस टू से, ठीक है, माइनस फाइव माइनस टू से छोटा होगा ना, ठीक है। मैंने इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, three is a positive number, जिससे मल्टीप्लाई कर रही हूँ ना मैं, जिससे मल्टीप्लाई कर रही हूँ that should be a positive number, वो पॉजिटिव होना चाहिए। यहाँ पे आप चाहे पॉजिटिव नंबर लो चाहे नेगेटिव लो, बट साइन ऑफ inequality का ध्यान रखना है, राइट। बट जिससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो पॉजिटिव होना चाहिए, तो मैंने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड में, तो भाई क्या बना मेरा, माइनस फिफ्टीन बना और यहाँ माइनस सिक्स बना, तो ऑब्वियस है ऐसा ही बनेगा sign of inequality, minus six minus fifteen से बड़ा होगा, है ना, ठीक है। तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है, ओके क्लियर ये चीज। अब भाई डिवाइड में भी देख लो, डिवाइड का भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। हम लेकर के चले, जो रूल है मेरा, रूल के अकॉर्डिंग मैंने बोला सपोज ए is, चलो यहाँ लेस देन ले लेते हैं, बी है, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेस देन ग्रेटर देन। अगर मैं कोई के या एम ले लेते हैं, एम एक पॉजिटिव नंबर से इसको डिवाइड करती हूँ तो मेरे साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं आएगा, but m should be positive number होना चाहिए जिससे डिवाइड कर रहे हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग, चलो इस पर नेगेटिव का ही देख लेते हैं ना हम लोग। हमने बोला माइनस सिक्स जो है वो ग्रेटर देन है माइनस टेन से, है ना, माइनस सिक्स माइनस टेन से ग्रेटर होता है, होता ही है ना। तो मैंने क्या करा, टू से डिवाइड कर दिया, two is a positive number, तो मैंने डिवाइड करा टू से, या वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया, बात एक ही है। तो मेरे पास में क्या आया, माइनस थ्री आया और ये माइनस फाइव आया। अभी भी साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो वैसा का वैसा ही बन रहा है, है ना, माइनस थ्री माइनस फाइव से बड़ा होगा, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब है कि अगर आपको कोई भी इनइक्वालिटी दे रखी है और पॉजिटिव नंबर से आप मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हो तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई चेंज नहीं आता है। तो भाई फिर चेंज कहाँ आता है, वो भी बताते हैं कि चेंज कहाँ आता है। चेंज आएगा, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब चेंज आएगा, है ना, और बिल्कुल ध्यान रखना है। देखो क्या है, when both sides of inequality are multiplied और divided by a negative number, important point आया नेगेटिव नंबर, है ना। अगर मैं नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करूंगी तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, बिल्कुल ध्यान रखना, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी। देखो कहने का मीनिंग क्या है कि अगर suppose a is greater than b है और अब मैंने कोई बोल दिया कि n जो है मेरा वो नेगेटिव नंबर है, n less than zero है, और मैं बोल रही हूँ n a ले रही हूँ और यहाँ n b ले रही हूँ, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी। फर्स्ट रूल तो ये बना, ठीक है। एक और रूल साथ में डिवाइड वाला भी बना लेते हैं कि अगर a greater than b है और सपोज मेरे पास में अब l जो है वो एक नेगेटिव नंबर है और मैं l से डिवाइड कर रही हूँ तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, ठीक है। ये ध्यान रखना है कि अगर मैं नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रही हूँ तो sign of inequality will reverse, change हो जाएगी sign of inequality negative number से करेंगे तो। इसका एग्जाम्पल भी देखते हैं हम लोग, सबसे अच्छा एग्जाम्पल बताती हूँ मैं इसके अंदर में। हमें पता है minus three is greater than minus five होता है, होता है ना, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं ना कि हम लोग ने क्या करा, माइनस वन से मल्टीप्लाई करा, ध्यान से समझना भाई, minus one is a number माइना, तो मैंने माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया इसको, एक मिनट, मल्टीप्लाई करा है है ना, अभी मैं साइन नहीं लगा रही हूँ, तो यहाँ तो बन गया थ्री और यहाँ बन गया फाइव। अब क्या यहाँ पे यही सेम साइन रहेगा? नहीं रहेगा ना, अब चेंज चेंज हो गया भाई अब मेरा, है ना, चेंज हो गया मेरा साइन, वहां पे मेरे पास ग्रेटर देन था, अब यहाँ लेस देन हो गया। तो इन जनरल जो अपन समझते हैं ना बेटा कि हमें दे रखा होता है minus x greater than minus y, ये बिल्कुल ध्यान से रखना है ना, ऐसा दे रखा है। और हम क्या कहते हैं, हम लोग यूँ समझ लेते हैं कि माइनस माइनस कैंसिल करा और यहाँ पे एक्स वाई और साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर दो। वो कैंसिल करने का मतलब क्या हो रहा है, कैंसिल करने का मतलब है कि मैंने क्या करा, मैंने माइनस वन से मल्टीप्लाई करा या माइनस वन से उसको डिवाइड करा, है ना, वो माइनस वन है, ठीक है। कैंसिल करने का मतलब वो माइनस वन है मेरा, ठीक है। यूं नहीं होता कि नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल करो, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर दो, नहीं, लॉजिक समझो कि मैंने वहां पे माइनस वन से मल्टीप्लाई या माइनस वन से डिवाइड करा है, ठीक है। इस लॉजिक को समझना है, ठीक है। तो अब आगे से ध्यान रख लेना आप अपनी लैंग्वेज में भी, कैंसिल करा है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करो, बट लॉजिक माइंड में, बैक ऑफ the mind बिल्कुल लॉजिक क्लियर होना चाहिए। इसी में अगर हमने ऐसे बोला, कभी ऐसा भी होता है हमारे साथ में, कभी ऐसा भी दे रखा होता है ना बेटा कि भाई x greater than minus y है, कभी ऐसा दे रखा होता है मुझे, है ना, और मुझे माइनस को ट्रांसफॉर्मेशन करना है, है ना, माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, तो मैं क्या करूंगी, माइनस एक्स और यहाँ साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर दूंगी। यानी अगर मैं माइनस से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, माइनस से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, चाहे कोई भी नंबर हो, आइदर माइनस वन हो या माइनस थाउजेंड हो, या माइनस से डिवाइड कर रही हूँ, तो sign of inequality will change हो जाएगी। ये ध्यान रखने की बात है, ओके, बहुत ध्यान से, है ना, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर दूंगी मैं, क्लियर। तो पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करने में नो चेंज, कोई टेंशन बाजी नहीं हमारी, बट नेगेटिव आते ही एंटीना खड़े हमारे, बिल्कुल एंटीना खड़े, बैक ऑफ the mind से बाहर निकालो उसको कि नेगेटिव आते ही sign change, sign of inequality change, okay, negative number से मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे तो, ओके, है ना। चलिए, ये बहुत बेसिक रूल था, ये बताया मैंने आपको। आगे चलते हैं। हाँ जी, ये अब आपको बोला कि अगर x y से बड़ा है, ठीक है भाई, x is greater than y है, एंड the main important चीज इज कि x and y का जो इंपॉर्टेंट चीज है, साइन सेम होना चाहिए, कि या तो दोनों पॉजिटिव होने चाहिए या दोनों नेगेटिव होने चाहिए, दोनों का साइन सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक पॉजिटिव है या एक नेगेटिव है, दोनों या तो पॉजिटिव होने चाहिए यहाँ पे या फिर दोनों नेगेटिव होने चाहिए। तो उस केस में जब हम रेसिप्रोकल करते हैं तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है।
हाँ जी, हम बोल रहे हैं कि या तो x positive और y positive या फिर x और y negative. तो अगर हमारे पास साइन सेम है, है ना, आइदर x y positive है या फिर x y negative है, है ना, तो अगर उस केस में मैं यहाँ पर रेसिप्रोकल करूंगी तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा। एक रूल है ये, this is rule, but कब एप्लीकेबल है? जब दोनों का साइन सेम होगा, है ना। इसको भी बताते हैं अभी हम, इसको भी कैसे करेंगे हम लोग, एक एग्जांपल लेते हैं कि भाई हमें पता है कि भाई five is greater than two होता है, दोनों पॉजिटिव नंबर ले लिया मैंने, five is greater than two होता है, तो अगर मैं इनका रेसिप्रोकल करती हूँ वन बाय फाइव और वन बाई टू, तो क्या वन बाय फाइव टू से बड़ा होता है? ऐसी गणित पढ़ी है हमने? हमने ऐसी गणित ऐसी maths कहीं नहीं पढ़ी है। One by five one by two से छोटा होगा, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो गई, है ना। ऐसे ही हम नेगेटिव में भी देख लेते हैं बच्चों। देखो नेगेटिव में मैंने बोला कि भाई यहाँ पे minus three is less than of minus two, है ना। नेगेटिव में ऐसा होता है ना, माइनस थ्री माइनस टू से छोटा होता है, माइनस टू बड़ा होता है नेगेटिव में। अब अगर मैं रेसिप्रोकल करूंगी तो मेरा साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा, ये ध्यान रखना, है ना। बट दोनों साइड में कैसे होने चाहिए बेटा? सेम साइन के होने चाहिए, है ना, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। तो अगर दोनों साइड में सेम साइन के हैं और मैंने इसको रिवर्स कर दिया, रेसिप्रोकल कर दिया, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी। ओके क्लियर? तो ये कुछ बेसिक रूल्स है, बिल्कुल ध्यान में होने चाहिए। नेक्स्ट चलिए, if x y positive number है, है ना, इसने बोला x greater than y है, ठीक है, हम is equal to zero वाला हटा देते हैं अभी, x y greater than zero है, then for any positive real number a, a कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर है, a is a positive number है, तो अगर मैं इसका एक्सपोनेंट लूंगी तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं आएगा। एक्सपोनेंट लेने पे साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं आ रहा है। ओके, कैसे कैसे देखो एग्जाम्पल से समझो। हमने बोला eight is greater than four, okay, eight four से बड़ा है, है ना। अब मैंने क्या करा ना, कि यहाँ पे दोनों का स्क्वायर ले लिया, बहुत सिंपल एग्जांपल ले रही हूँ, दोनों का स्क्वायर ले लिया तो ये सिक्सटी फोर बना और यहाँ पे सिक्सटीन बना, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं आया, वो वैसा का वैसा ही बना है ना, वैसा का वैसा ही बन रहा है, उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं आया, राइट, है ना। और एग्जाम्पल देख लेते हैं हम इसको, मैं छोटे छोटे एग्जाम्पल से ही बता रही हूँ आपको कि भी मैंने बोला थ्री ग्रेटर देन टू है, मैंने पावर फाइव ले लिया, पावर फाइव लिया, थ्री की पावर फाइव ले लिया तो कितना हो गया, टू फोर्टी थ्री हो गया, ग्रेटर देन थर्टी टू बना, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई चेंज नहीं आया, वो वैसा का वैसा ही रह रहा है, है ना। तो अगर x y से बड़ा है और x और y कैसे पॉजिटिव नंबर्स हैं और उस पर हमने पावर ले ली a, power ले ली a और a भी पॉजिटिव होना चाहिए, अभी नेगेटिव पावर की बात नहीं कर रहे हैं, पॉजिटिव होनी चाहिए a। तो अगर उनका एक्सपोनेंट ले रहे हैं तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं आ रहा है, ठीक है बच्चों, है ना। तो भाई ये भी कर लिया हमने, तो अब कुछ क्वेश्चंस भी कर लेते हैं हम लोग, सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं। आपको बोला गया है क्वेश्चन होगा solve for x, solve for x, ये क्वेश्चन होगा मेरा, है ना। जब भी आपको कहा कि सॉल्व फॉर एक्स, है ना, अब सॉल्व फॉर एक्स बोला तो यहाँ पे is equal to नहीं है, इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी है। अगर is equal to होता तो एक्स का एक आंसर आता है या दो आंसर आता है, जो क्वाड्रेटिक है या लीनियर है। बट अगर इनइक्वालिटी है तो एक्स का आंसर आएगा इंटरवल सिस्टम में, रेंज में। इंटरवल सिस्टम जो हमने पढ़े हैं अभी, हमने ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम, है ना, open interval, close interval, middle bracket, उन सब में हमारे आंसर्स देखने हैं। मिडिल ब्रैकेट कब आएगा हमारा आंसर, कब आएगा? जब ओनली सॉल्यूशन, और ओनली सॉल्यूशन कब? जब इक्वालिटी है, यानी जब इक्वल टू है, या इक्वल टू नहीं है, या इनइक्वालिटी है, ठीक है। तो अभी हमको बोला सॉल्व फॉर एक्स, एक्स के लिए सॉल्व करना है, तो ठीक है भाई हम करते हैं। देखो हम सिंपल कैसे सॉल्व कर रहे हैं, हम सॉल्व वैसे ही करेंगे जैसे हम ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं लीनियर इक्वेशंस को या क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को, जैसे हम सॉल्व करते हैं हम वैसे ही सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमने क्या करा भाई, three x minus four x इधर लिया है और वन प्लस टू इधर कर दिया, transformation minus x less than three. अब ये बन गया मेरा, राइट, है ना। अब मुझे तो आंसर x का चाहिए, x का चाहिए तो तुम्हारी लैंग्वेज में माइनस को ट्रांसफॉर्म कर दो, है ना, तुम तो ये बोलते हो, या माइनस काट दो ऐसा बोलते हो, है ना। मैं कह रही हूँ माइनस वन से मल्टीप्लाई करा दोनों साइड में, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करा तो ये x बना और यहाँ माइनस थ्री बना। बट अब sign of inequality because of मैंने मल्टीप्लाई करा है माइनस वन से, है ना, तो मेरा साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा। तो मेरा आंसर लिखने का तरीका एक तो ये आया। अब इसी आंसर को मैं कैसे कैसे लिख सकती हूँ, है ना, मैं ये लिख सकती हूँ या फिर मैं इस आंसर को लिखूंगी x minus three से बड़ा है, तो मैंने नंबर लाइन पे देखा ये माइनस थ्री है, मेरा x ऐसा आ रहा है, और यहाँ पे क्या है बेटा, ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन इक्वल्स टू नहीं है, है ना, ग्रेटर देन है, राइट, ठीक है। और ग्रेटर देन है इसका मतलब वो माइनस थ्री इंक्लूडेड नहीं है, और माइनस थ्री इंक्लूडेड नहीं है तो उस पर कैसा ब्रैकेट आता है, जब इंक्लूडेड नहीं है तो ओपन वाला ब्रैकेट आता है, राइट, है ना। तो ओपन वाला ब्रैकेट आएगा तो अपन आंसर कैसे लिखेंगे बच्चों, x belongs to, क्योंकि माइनस थ्री से बड़ा चल रहा है तो माइनस थ्री से इन्फिनिटिव, मेरा आंसर ये बना। ये लिखने का तरीका ऐसा आना चाहिए अपने को, आंसर हर फॉर्मेट में लिखने को आना चाहिए हम लोगों को, ठीक है। क्लियर? कोई डाउट है किसी को? डाउट है तो बता सकते हो आप लोग कि भाई कोई डाउट आ रहा है तो, है ना। तो सिंपल सॉल्विंग हम जैसे लीनियर इक्वेशन करते हैं वैसे ही कर रहे हैं, बट एक जगह पे एंटीना खड़ा, एक जगह पे ट्रिक करा, क्या जैसे ही माइनस आया, मुझे तो आंसर x का चाहिए था ना, मुझे माइनस एक्स का आंसर नहीं चाहिए था, राइट, मुझे माइनस एक्स का आंसर नहीं चाहिए था यहाँ पर, तो मैंने क्या करा ना, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, है ना। और माइनस वन से मल्टीप्लाई करते ही मेरे पास में क्या हुआ, यहाँ पर साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो गई, ठीक है। और अब मैंने देखा कि नंबर लाइन पे माइनस थ्री से बड़ा बन रहा है, तो मेरा नंबर लाइन ये वाला बना, और यहाँ पे is equal to भी नहीं है, तो यानी होलो सर्कल, मैं सब तरीके से बता रही हूँ आपको, है ना, सब काम में आने वाला है। तो इसलिए x का आंसर क्या आया, x belongs to open minus three to infinity. Okay, ठीक है, है ना, पक्का। चलिए आगे चलते हैं। हाँ जी, तो next question, eight minus four x greater than equals to seven minus two x. Solve करेंगे आप लोग? करिए, करते हैं, फिर चेक करते हैं आंसर आता है क्या। चलिए देख लेते हैं, मैं करके देख लेती हूँ इसको, आप अपने आंसर को मैच करिए, फिर क्या आता है क्या सेम। हम सिंपल इक्वेशन की तरह करेंगे, minus four x plus two x यहाँ ले लिया, सेवन माइनस एट कर दिया मैंने, तो that is minus two x greater than equals to minus one बना, राइट, है ना। अब भाई मुझे तो आंसर x का चाहिए, है ना, x का चाहिए तो मैं क्या करूंगी यहाँ पर माइनस टू का डिवाइड करूंगी, और माइनस टू का डिवाइड करा तो sign of inequality change, minus two का डिवाइड करा तो यहाँ पे बना x और साइन ऑफ इनइक्वालिटी को चेंज कर देंगे और यहाँ पे बन जाएगा वन ओवर टू, क्योंकि हम माइनस टू का डिवाइड कर रहे हैं, है ना। माइनस टू का डिवाइड करेंगे तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा ना बेटा, और but sign of inequality change हो जाएगा। क्लियर है ना। बच्चे क्या करते हैं इन जनरल एक स्टेप और बना लेते हैं। बच्चे क्या करेंगे वो भी बता देती हूँ मैं क्या करेंगे। माइनस माइनस कैंसिल करा, two x less than equal to one करा, अब दोनों साइड अब हमने पॉजिटिव वैल्यू है टू, हमें टू से डिवाइड करा मैंने तो मेरा एक्स वन बाई टू से ही आ गया, है ना। एक स्टेप और बढ़ा दिया मैंने, एक आंसर अब ये मिला मेरे को। दूसरा आंसर मैंने नंबर लाइन से देखा, x one by two से छोटा आया है, ये वन बाई टू है और वन बाई टू पे अब क्या हुआ, क्लोज आया, क्योंकि इक्वल्स टू आ गया, इक्वल्स टू है ना, इसको देखो इक्वल्स टू आ गया है मेरे पास में, तो क्लोज ले लिया, but x one by two से छोटा है ये, राइट, यानी वन बाई टू इंक्लूडेड हो रहा है। इंक्लूडेड होते ही कौन सा ब्रैकेट बेटा, क्लोज ब्रैकेट, बड़ा वाला ब्रैकेट है ना। तो मेरा आंसर एक और मिला, x belongs to, पहले हम लोअर साइड लिखते हैं minus infinity to one by two close. अच्छा बेटा, इन्फिनिटिव एंड माइनस इन्फिनिटिव पे हमेशा ओपन ब्रैकेट आता है, है ना, इन्फिनिटिव और माइनस इन्फिनिटिव पे हमेशा ओपन ब्रैकेट आएगा, राइट, है ना, क्योंकि वो कभी भी इंक्लूडेड नहीं होते हैं, हमें पता ही नहीं ना वो कौन सा नंबर है, इसलिए उन पर हमेशा ओपन आएगा। अब वन बाई टू से छोटा गया तो छोटा गया छोटा गया छोटा गया तो कहाँ गया, माइनस इन्फिनिटिव तक गया, तो उसका लोअर वैल्यू तो minus infinity and upper value one by two, ठीक है। बट वन बाई टू पे कैसा है, इक्वल्स टू का साइन है, तो कैसा साइन आएगा, क्लोज ब्रैकेट आएगा, ठीक है। तो ये सारे हमारे आंसर्स लिखने के तरीके हो गए हैं, हर तरीके को आना चाहिए हमें, ठीक है। क्लियर ये चीज? चलिए ये सब क्लियर हो गया है तो आगे चलते हैं, आगे एक प्रॉब्लम ले लेते हैं हम लोग, थोड़ी सी अच्छी प्रॉब्लम ले लेते हैं, है ना। सब ऐसी सब चीजें अपने लीनियर इक्वेशंस में करी है ना बेटा सेवेंथ एट्थ क्लास में, बस वही सब चीजें हैं, बट इनइक्वालिटी के साथ सॉल्व करनी है हमें इनको, और इनइक्वालिटी के साथ सॉल्व करने में आंसर देने के तरीके में चेंज आ गया हमारा, है ना, आंसर रिप्रेजेंटेशन में चेंज आ गया, बस वही करेंगे हम लोग। क्वेश्चन ये था मेरा, five minus two x upon three less than equals to x by six minus five. तो हमने क्या करा, यहाँ पे एल सी एम ले लिया six, that is x minus thirty, यही आ रहा है, है ना। अभी क्या करा हमने कि आ, क्योंकि यहाँ पे दोनों साइड पॉजिटिव वैल्यूज है, पॉजिटिव वैल्यूज है, है ना, मैं यहाँ पे कैंसिल भी कर सकती हूँ, उसको टू कर दिया और मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। वैसे तो मैं अभी आगे बताऊंगी कि अगर यहाँ पे वेरिएबल होगा, एक्स वेरिएबल होगा, आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करूंगी, क्योंकि वो मुझे नहीं पता एक्स कैसा है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो मुझे नहीं पता है।
है ना। मुझे नहीं पता है कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ओके। तो मैंने क्या करा, अभी मेरे को पता है कि पॉजिटिव है तो मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है अभी मेरे पास में, ठीक है। अब मैंने इसको सॉल्व किया, अब वैसे ही बन गया मेरे पास, सिंपल बन गया, सिंपल बन गया। तो मैंने इसको बोला माइनस फाइव एक्स, ये बन गया, है ना, सिंपल। वही माइनस फाइव से मैंने करा, इसको डिवाइड करा माइनस फाइव से, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज, यानी x greater than equals to eight आ गया, है ना, ठीक है। माइनस फाइव से करा है अपन ने, but sign of inequality change हो जाएगी, राइट, है ना। ऐसे ही करते हो ना आप लोग, बिल्कुल वैसे ही करा मैंने, ठीक है। X greater than equals to eight आ गया। आंसर लिखने का तरीका, एक आंसर तो ये बना, नंबर लाइन पे देखा यहाँ एट है, अब एट से बड़ा है एंड एट इंक्लूडेड है, हमने ये कर दिया, ठीक है। अब मेरा आंसर एक कैसा बना, अगर मैं ब्रैकेट सिस्टम में लेती हूँ, एट से बड़ा तो लोअर वैल्यू, लोअर पार्ट कौन है, एट, है ना, और एट से बड़ा है तो बड़ा, तो हायर साइड में कहाँ गए हमें पता ही नहीं है, हायर साइड में कहाँ गए हम, तो इनफाइनाइट, और इनफाइनाइट पे ओपन, ठीक है, क्लियर है ना। तो ये चीज ध्यान होनी चाहिए कि कैसे कैसे हम आंसर्स को लिख रहे हैं, कैसे सॉल्विंग कर रहे हैं। आगे देख लेते हैं, चलिए इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग साथ साथ में सॉल्व करते रहिए, देखो, है ना। ठीक है भाई, हमने एल सी एम ले लिया यहाँ पर four and this is minus four हो जाएगा, बिल्कुल वैसा ही है जो अभी करा हमने। This is x minus three by four हो गया टू। अभी पॉजिटिव साइड है, x नहीं है, वेरिएबल नहीं है, पॉजिटिव नंबर है, cross multiply, you can do cross multiply very easily. यहाँ पे कोई टेंशन नहीं होगा कि हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मीनिंग हम लॉजिकली बात कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पॉजिटिव वैल्यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो साइन ऑफ अनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी, है ना। Six x minus eight and simple वही बन गया हमारा, सिंपल, राइट, है ना। तो यहाँ से हमारा क्या बन गया, फाइव एक्स, मैं डायरेक्ट कर रही हूँ अब यहाँ पे greater than equals to five. अब तो कोई टेंशन ही नहीं है, नेगेटिव नंबर आया ही नहीं है, एंटीना खड़ा करने की जरूरत ही नहीं है हमें, है ना। तो क्या बन गया हमारा, x greater than equals to one.
सिंपल। और अब डायरेक्ट आंसर देते हैं, हम नंबर लाइन नहीं प्लॉट करते। एक्स वन से बड़ा है और वन इंक्लूडेड है, लो दिमाग में पिक्चर बना लो नंबर लाइन की, वन से बड़ा है और वन इंक्लूडेड है, तो हम आंसर क्या देंगे? X belongs to close one to infinity open, right. तो ये दोनों साइड से मैंने आंसर्स को दे दिया, कैसे भी पूछ लो हम सारा बता सकते हैं। ओके क्लियर है ना, ठीक है। चलिए, तो ये बहुत बिल्कुल बेसिक बेसिक प्रॉब्लम्स है जिनको कि हम कर रहे हैं, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत ही नहीं है इस प्रॉब्लम में। जैसा अभी करा वही है, पॉजिटिव नंबर है, है ना, मल्टीप्लाई करना है, सिंपल कर लेते हैं। Six minus three x greater than equals to two minus two x, है ना।
एक बच्ची है इशिता नैतिक,
हम्म,
इससे बोलिएगा कि ये है ना आफ्टर the class एक बार ग्रुप में अपना नंबर दे दे।
क्या नाम है?
इशिता नैतिक, इशिता नैतिक।
इशिता। आ, ओके आ, इशिता, एक मैसेज है आपके लिए कि आप आफ्टर the class group में अपना ना मैसेज सेंड, नंबर सेंड कर दीजिएगा, राइट, है ना, ताकि आपको ऐड कर लिया जाएगा। ग्रुप ग्रुप को ज्वाइन कर रखा है सर उन्होंने?
नहीं, ये आउटसाइड में न्यूक्लियस है, आउटसाइड है
हाँ, आउटसाइड है, तो वो फिर ग्रुप में कैसे सेंड करेंगे?
वो पूरी आ, मतलब चैट में वो कर पाएंगी।
अच्छा, चैट में नंबर सेंड कर पाएंगे।
भेज दो, नंबर लिख लीजिए, नाइन डबल वन।
इशिता, आप एक नंबर नोट कर लीजिए, उस नंबर पे आप हाई करके उसको मैसेज करिए, इशिता, है ना, राइट।
यहाँ
आप नंबर बताइए सर,
नंबर बताता हूँ मैं, नंबर है इसका,
एक सेकेंड। नहीं, अपने नंबर को वो भेजेंगे ना, तो किस नंबर पे सेंड करेंगे?
हाँ मैं अपना ही अपना ही number
हाँ, किस नंबर पे सेंड करेंगे?
eight triple zero
एक second, eight triple zero
seven nine
seven nine
three six nine three three.
three six nine three. आप इस नंबर पे आप हमें सेंड करिए अपना नंबर, अपनी डिटेल सेंड कर दीजिए ताकि हम आपको ऐड कर लें वहां पे, है ना।
अपनी डिटेल्स इस पर ही भेज।
This is message for Ishita, eight double zero seven nine three six nine three. Okay, इस नंबर पे आप अपनी डिटेल्स हमें सेंड कर दीजिए बेटा। ओके क्लियर, चलिए हाँ जी, तो हम इस प्रॉब्लम को कर रहे थे, होप सो बच्चों आप लोगों ने कर लिया होगा और आंसर आ गया होगा, है ना, देख लीजिए। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, ये बन गया अपना डायरेक्ट, ये इधर आया माइनस एक्स बन गया और ये this is minus four बन गया, माइनस वन से मल्टीप्लाई करा, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज, है ना, ठीक है। तो मतलब है कि मेरा कहने का मतलब था ये क्वेश्चन क्यों दिया गया था कि बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं कि मैम यहाँ पे नेगेटिव नंबर है तो अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी क्या चेंज कर दे? अभी नहीं, अगर आप दोनों साइड में सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते हो तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी को चेंज करोगे, है ना। नहीं तो अगर इसी साइड में कोई वर्क कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, इस साइड में कोई वर्क कर रहे हो, इंडिविजुअली वर्क कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब आंसर आप लिख सकते हो, x belongs to close four to less than है, सॉरी लेस देन है, देखिए x four से छोटा है, छोटा है तो कहीं भी जा सकता है छोटे में, तो माइनस इन्फिनिटी तक, तो मेरा आंसर आएगा minus infinity to four close. Okay, ठीक है, ओके, है ना, बिल्कुल सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स, हर चीज को आप थॉट दो।
Ma'am eight triple zero eight triple zero आपने नंबर।
क्या हुआ? एट ट्रिपल जीरो है भाई, दोबारा से करेक्शन कर लीजिए नंबर में, मैं वापस बोल रही हूँ इशिता, आप इस नंबर को देख लीजिए दोबारा से, eight triple zero seven nine three six nine three, ठीक है, ये नोट कर लीजिए आप इस नंबर को और इस नंबर पे अपनी डिटेल सेंड कर दीजिए ताकि हम आपको ग्रुप में ऐड कर सकें, ठीक है। चलिए अब देखो जो बात मैं कहने वाली थी वही चीज आ गई है इस क्वेश्चन के अंदर में, है ना। इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो भाई ये क्वेश्चन था सिंपल, है ना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसमें एक चीज ही बतानी थी कि अगर मैं इंडिविजुअल यहाँ पे माइनस से मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में चेंज नहीं, अगर मैं दोनों साइड सेम नंबर से माइनस से मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में चेंज आएगा। ओके, तो देखो कैसे कर रहे हैं हम लोग, thirty seven minus three x minus five, है ना। अब कोई भी को साइन ऑफ इनइक्वालिटी में चेंज नहीं करेंगे हम लोग, प्लस ट्वेंटी फोर ये बना, है ना, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। अभी नहीं चेंज करा हमने, कुछ भी चेंज नहीं करा अभी हमने, है ना। Thirty two minus three x बना, simplify only, x plus twenty four बना। सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम लोग, अभी ऐसा ले लेते हैं, ऐसा कर लिया, एट और ये फोर एक्स, ओके, है ना, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने फोर का डिवाइड करा, है ना। ये आंसर आया, यानी मेरा आंसर मिल रहा है x less than equals to two, x less than equals to two, है ना, x to से छोटा है, छोटा है, सिंपल लिख लो, x belongs to minus infinity से टू क्लोज, आंसर आ गया आपका, ठीक है, है ना। तो अब भी हमने कोई भी चेंजेस नहीं करे थे यहाँ पे, क्योंकि अभी अब हमने तो ब्रैकेट सॉल्व किए ना ओनली, हमने तो एक ही साइड पे वर्क किया था ना माइनस से करने का, ठीक है, ब्रैकेट सॉल्व किया था तब नहीं चेंज करेंगे, हम चेंज करते हैं जब हम इधर में कहीं माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है भाई। क्लियर हो रहा है? होप सो हो रहा होगा अच्छी तरीके से, है ना, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में हम लोग करने वाले हैं वेवी कर्व मेथड स्टार्ट, ये इसलिए बेसिक ये सब आना चाहिए हमें। अब ये कर लिया तो अब लास्ट प्रॉब्लम लेते हैं हमारे, रेसिप्रोकल की आ गई है, रेसिप्रोकल की, और this is the last problem, है ना। मैंने आपको सारे टाइप के क्वेश्चंस बता दिए, सब कुछ उसमें समझा दिया। अब अपन रेसिप्रोकल वाली भी बात कर लेते हैं। देखो one upon x greater than equals to five बोला तो ऑब्वियस है, ऑब्वियस है, हमने जब रेसिप्रोकल वाली बात करी थी तो हमने एक बात कही थी कि दोनों साइड में सेम नंबर, सेम मतलब साइन होना चाहिए, आइदर बोथ साइड पॉजिटिव होना चाहिए या बोथ साइड नेगेटिव होना चाहिए। अभी अगर हम बात करें तो वन बाई एक्स फाइव से बड़ा है तो ऑब्वियस है कि वन बाई एक्स तो ग्रेटर देन जीरो है ही है, है ना, क्योंकि वो फाइव से बड़ा है, ठीक है। तो ये वाला वाले पॉजिटिव है मेरे पास में और ये भी पॉजिटिव है, राइट, क्योंकि फाइव से बड़ा बोला तो फाइव से बड़ा बोला तो ऑब्वियस है पॉजिटिव नंबर ही है, ठीक है, ये तो हमें क्लियर हो गया, है ना। और जैसे ही ये क्लियर हो गया तो अगर मैं इसका रेसिप्रोकल कर दूंगी तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज, क्योंकि दोनों साइड में पॉजिटिव क्वांटिटी है, मैं रेसिप्रोकल कर सकती हूँ आराम से, कोई टेंशन बाजी नहीं है मुझे। तो मैंने इसको रेसिप्रोकल करा एक्स और यहाँ वन बाई फाइव, तो अब साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो गई मेरी, ठीक है, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो गई है अब मेरी, है ना, क्योंकि दोनों साइड में कैसे नंबर थे मेरे, पॉजिटिव नंबर थे मेरे, है ना, ठीक है। अब x less than equal to one by five है तो मुझे आंसर लिखने में तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए भाई। अब तो लेस देन बोला है, minus infinity, one by five बोला, लिखा, और यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन भी है तो बिग ब्रैकेट, ये मेरा आंसर आ गया।
ओके, ठीक है, क्लियर है ना। तो बस ये चीज ध्यान करनी कि जब भी आप रेसिप्रोकल करोगे तो बिल्कुल दिमाग में रखना, ये चीज बहुत दिमाग में रखना कि इनइक्वालिटी के दोनों साइड के अंदर में जो मेरे पास में जो भी कुछ दे रखा है वो आइदर पॉजिटिव होने चाहिए या फिर दोनों नेगेटिव होने चाहिए, तभी जैसे ही आप रेसिप्रोकल करोगे साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करोगे, है ना। नहीं तो सपोज नहीं तो सपोज ऐसा है कि एक तरफ नेगेटिव और एक तरफ पॉजिटिव है तो बड़ा गड़बड़ घोटाला हो जाता है उस केस के अंदर में, है ना। क्योंकि जैसे सपोज ये करा आपने, सोचो आप थॉट दो, खुद थॉट दो इस चीज को कि भाई आपको पता है कि five greater than minus three है, है ना, ठीक है, खुद थॉट दे रहे, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव लिया और मैंने रेसिप्रोकल करा, तो अब तो ये ग्रेटर ही रहना है ना, अब थोड़े ना sign of change, sign of inequality change होनी है, किसी भी सिचुएशन में नहीं होनी है अभी, वो वैसे के वैसा ही रहना है, है ना। तो इसलिए साइन ऑफ इनइक्वालिटी कब चेंज हो रही है, जब या तो दोनों साइड में पॉजिटिव है या फिर दोनों साइड में कैसे हैं, नेगेटिव नंबर्स हैं, तभी साइन ऑफ इनइक्वालिटी को चेंज करना है। तो ये बिल्कुल आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि वो जो x बन रहा था वो कैसा था। तो अभी मैंने यहाँ पे कहा कि जो वन बाई एक्स है, क्योंकि वो फाइव से बड़ा है तो पॉजिटिव ही होगा, और वन है पॉजिटिव तो ऑब्वियस x को कैसा होना पड़ेगा, पॉजिटिव ही होना पड़ेगा ना बेटा, है ना, तो x को पॉजिटिव ही होना पड़ेगा मेरे पास में, राइट। अच्छा एक चीज और है यहाँ पे, यहाँ पर एक चीज और आई है इस क्वेश्चन के अंदर में कि one by x greater than zero बोला है हमें, हमें सॉल्व फॉर एक्स बोला है, है ना, और हमने बोला यहाँ पर कि x जो है वन बाई फाइव से छोटा है। अब मैं एक चीज और अच्छी बता देती हूँ, देखो एक माइंड में और आ गया इसके अंदर में कि अभी अब यहाँ पे वन बाई एक्स को पॉजिटिव होने के लिए x को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा। चलो एक कॉन्सेप्ट सिखाना ही था मुझे, अभी सिखा देती हूँ मैं। x को भी क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव होना पड़ेगा, राइट, क्योंकि अगर x negative हो गया तो वो तो वैसे भी नेगेटिव हो रहा है आपके पास में, तो x को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव होना पड़ेगा। पर मेरा आंसर तो कहाँ आ रहा है, x minus infinity से वन बाई फाइव में आ रहा है मेरा आंसर तो। अब थॉट देना, अब बहुत अच्छा थॉट है, देखो मैं बताती हूँ इसमें मेरा आंसर आ रहा था, मेरा एक्चुअल आंसर ये नहीं आया अभी, है ना, ये मेरा एक रीजन था उसमें आया, जबकि मेरा आंसर क्या आना चाहिए था कि x positive होने चाहिए थे। अब माइनस इन्फिनिटी से वन बाई फाइव में सोचो कि क्या हुआ, ये बने तो यहाँ तो मेरे पास में ये नेगेटिव नंबर्स भी आ गए हैं, इसमें तो मेरे पास सारे नेगेटिव नंबर्स भी x के आ गए हैं, सारे आ गए ना यहाँ पे तो, जबकि x को लेना कैसा है, पॉजिटिव, है ना। तो मैंने क्या करा, मैंने एक इंटरसेक्शन कॉन्सेप्ट भी सीख लो जो नेक्स्ट क्लास में आएगा कि x को पॉजिटिव लेना है, यानी मुझे तो x यहाँ पे जाना है, मेरा x तो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए था, राइट, है ना। x तो पॉजिटिव लेना था मुझे, तो मेरा आंसर क्या आएगा, जहां ये दोनों मैच कर रहे हैं, इंटरसेक्शन, जहां दोनों मैच कर रहे हैं, है ना। मुझे x को पॉजिटिव लेना था, जीरो से बड़ा लेना था मुझे x को, है ना, और वहां पे आ रहा था वन बाई फाइव से छोटा, तो वन बाई फाइव से छोटे में तो बहुत सारे चले गए, नेगेटिव तक चले गए, तो मुझे आंसर x चाहिए जीरो से वन बाई फाइव के बीच में, यानी मेरा आंसर आना चाहिए x belongs to zero to one by five, ये आंसर बनना चाहिए, ये आंसर बनना चाहिए मेरा। ओके, तो इस आंसर को हम कैसे लिखेंगे, बिल्कुल ध्यान से समझना है हमें हर चीज को। Zero open to one by five open, है ना, ये चीज, क्योंकि वहां पे देखो मैं वापस से बताती हूँ आपको इसके अंदर में कि भाई x कैसा होना चाहिए था हमारा, ग्रेटर देन जीरो, है ना। एक सेकेंड, यहाँ पे आए हम लोग कि x को पॉजिटिव होना था, तभी वो पॉजिटिव होगा, तभी वो क्या होगा, वन बाई एक्स जो है वो मेरा फाइव से बड़ा होना था, क्योंकि इधर भी पॉजिटिव वैल्यू लेनी थी मुझे, पॉजिटिव लेने के लिए x को पॉजिटिव होना पड़ेगा, x को ग्रेटर देन जीरो होना पड़ेगा, है ना। तो मैंने आंसर यहाँ से दिया कि भाई माइनस इन्फिनिटी से वन बाई फाइव दे दो भाई, राइट, है ना। बट इसके साथ इसका क्या होना चाहिए, इंटरसेक्शन होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अब माइनस इन्फिनिटी से वन बाई फाइव दिया तो उसमें तो बहुत सारे नेगेटिव नंबर्स भी तो आ गए बच्चों, बहुत सारे नेगेटिव नंबर्स आ गए हमारे पास में उसमें तो, क्योंकि हमने ये बताया यहाँ पे कि भाई आप गए थे माइनस इन्फिनिटी से वन बाई फाइव, उसमें तो बहुत सारे नेगेटिव नंबर्स भी तो आ गए। तो अगर मैं पूरा आंसर एक्स का दे देती हूँ, ये वाला ये वाला अगर मैं पूरा आंसर एक्स का दे देती हूँ तो वो तो गलत हो गया, क्योंकि उसमें तो एक्स नेगेटिव भी आ गए, जबकि हमें एक्स कैसा लेना है, पॉजिटिव लेना है, मुझे तो एक्स जीरो से बड़ा चाहिए, तो मेरा आंसर इधर आना चाहिए। तो इन दोनों का इंटरसेक्शन ले लिया मैंने, कॉमन ले लिया, कॉमन है ना, एक्स जीरो से बड़ा और वन बाई फाइव से छोटा, तो कॉमन एक्स जीरो से बड़ा और वन बाई फाइव से छोटा, है ना, तो मेरा आंसर ये आएगा। क्लियर? तो थोड़ा सा थॉटफुल केस करेंगे, अभी हम आगे आएंगे ऐसे क्वेश्चंस, थोड़ा सा थॉट देना पड़ेगा हमें। ओके, चलिए, तो आज हमने पढ़े केवल बेसिक रूल्स के बारे में पढ़ा है। अब भी हम नेक्स्ट क्लास में जो वेवी कर्व मेथड है उसको स्टार्ट कर देंगे, ठीक है बेटा। चलिए पढ़ते रहिए एंड बहुत जल्दी आपको आपका होमवर्क भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
मैम वेबसाइट का भी बता दीजिए कि वेबसाइट पे भी लॉगिन करके देखें
उस पर क्या कर रखा है,
अपन, ये लेक्चर्स वेबसाइट पे भी लिंक दे रहे हैं।
हाँ आप लोग वेबसाइट पे लॉगिन करके चेक कर लीजिए, जो हमारे जो लेक्चर्स है उनका PDF आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएगा वहां पर, है ना।
हाँ, Nucleon live dot com.
हाँ सबको पता ही है वेबसाइट का है तो न्यूक्लियॉन लाइव डॉट कॉम है अपनी, है ना, ये आपको पता ही है वेबसाइट, वहां पे ज्वाइन करके चेक कर लीजिए।
कोई भी इशू हो तो उस नंबर पे सपोर्ट है।
और वो जो नंबर आपको दिया गया है तो आपको कोई भी इंक्वायरी है तो उस नंबर पे आप उसको इंक्वायर कर सकते हैं, वहां पे पूछ सकते हैं।
प्रिंस राज इन नहीं कर पा रहे थे इससे पहले,
हाँ, I think Prince ने पर I think log in कर लिया है, बाद में लॉगिन कर लिया है, है ना।
बाद में कर लिया है, है ना। उसको कोई और भी प्रॉब्लम हो, इश्यूज हो, तो वो कांटेक्ट कर सकता है नंबरों पे,
हाँ हाँ, आप किस आप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी इश्यू होता है, जो बच्चे रजिस्टर्ड हो चुके हैं वो तो अपने ग्रुप में डाल ही सकते हैं, ग्रुप में आप मैसेज कर सकते हैं, है ना, ठीक है।
ग्रुप में भी डाल सकते
कोई भी इश्यू होता है आपका तो आप वेबसाइट पे ज्वाइन करके आपको सारे लेक्चर नोट्स मिल जाएंगे वहाँ पे, एंड साथ में आप वो नंबर नोट कर लीजिए। सर आप एक बार नंबर वापस बता दीजिए मुझे, मैं नंबर वापस बता दे, लिख देती हूँ बच्चों को।
हैं।
हाँ
Eight triple zero
हाँ, एक बार नंबर मैं वापस लिख रही हूँ बच्चों, eight triple zero
seven nine
seven nine
three six nine three,
three six nine three,
है ना। Yes ma'am.
है ना, eight triple zero seven nine three six nine three. Okay, इसको एक बार आप लोग नोट कर लो एंड यहाँ पे आप कुछ भी इंक्वायर कर सकते हो, कुछ भी पूछ सकते हो, कोई टेंशन हो तो आपको, कहीं कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आपको। ओके,
और अगर किसी बच्चे को एक्स्ट्रा डाउट है तो personal out of the group भी मैसेज कर सकता है।
हाँ ये बात तो है ही कि अगर आपको मान लीजिए कोई एक्स्ट्रा डाउट आ रहा है तो आप जरूरी नहीं कि आप ग्रुप में ही उसको पूछ रहे हो, आप पर्सनल आप इसमें इस नंबर पे आप कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, तो मिल जाएगा हमें। ओके ठीक है, चलिए ये नंबर नोट कर लीजिए और इसको रिवाइज करिएगा। अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे वेवी कर्व मेथड, उसको समझने वाले हैं। चलिए ऑल the best, पढ़ते रहिए।